सादर प्रणाम सभी को, मैं Neerja चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे ECO निवास संहिता 2018 की। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ECO निवास संहिता फिलहाल चर्चा में क्यों है, इस बिंदु को जान लेते हैं। भारत सरकार के ऊर्जा मंत्रालय ने आवासीय भवनों के लिए ऊर्जा संरक्षण निर्माण संहिता यानी कि ECO निवास संहिता 2018 का अनावरण किया है। पहले तो कारण ये है कि जिसलिए ये चर्चा हो रही है इसकी या हम चर्चा कर रहे हैं। दूसरा चीज, हर 14 दिसंबर को हम जानते हैं राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो इस अवसर पर ही इस जो ECO निवास संहिता है इसका अनावरण किया गया और इसका उद्देश्य ये है कि घरों, अपार्टमेंट, टाउनशिप और रूपांक इनके निर्माण और रूपांकन में जो ऊर्जा सक्षमता को प्रोत्साहन दिया जाए और निवासियों और पर्यावरण को लाभ पहुंचाया जाए, तो इसका उद्देश्य ये है। बात करते हैं कि जो ECO निवास संहिता है वो क्या है। तो इस संहिता को हितधारकों के साथ बहुत विचार विमर्श के बाद तैयार किया गया है और ये जो संहिता है जलवायु और ऊर्जा से संबंधित जो आंकड़े हैं उन आंकड़ों को एकत्रित किया गया और उन आंकड़ों से संबंधित जो मानदंड बनाए गए हैं उन मानदंडों के आधार पर इसका निर्माण किया गया है। जो नए आवासीय संकुलों का रूपांकन और निर्माण में वस्तुविद है, वास्तुविद यानी कि वास्तुविद हैं और निर्माण भवन निर्माता जो लगे हुए हैं इन्हें इससे सहायता मिलेगी। और एक अनुमान है कि इस संहिता के लागू होने से 2030 तक हर साल 125 बिलियन बिजली इकाई के समतुल्य ऊर्जा की बचत होगी, जो कि 100 मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन के बराबर है। तो पहली चीज तो ये बात कर लेते हैं अब ऊर्जा सक्षमता ब्यूरो यानी कि BEE की। इसकी स्थापना ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के प्रावधानों के अंतर्गत मार्च 2002 में ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा की गई थी। दूसरी बात, ये एक वैधानिक निकाय है और इसका उद्देश्य है कि ऊर्जा सक्षमता और संरक्षण से संबंधित नीति और कार्यक्रमों का कार्यान्वयन करना और साथ ही ऊर्जा की मांग को आदर्श स्थिति में लाकर पूरे देश में ऊर्जा सुविधा सघनता को घटाना। वैश्विक ताप वृद्धि है, जलवायु परिवर्तन है, इनके लिए उत्तरदायी ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को भी घटाना इसके मुख्य उद्देश्यों में रखा गया है। तो ECO निवास संहिता 2018 इंपॉर्टेंट है। आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। आप लगातार साथ बने रहिए, इसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। अगले वीडियो में आपसे जल्दी मिलेंगे। धन्यवाद।